next question question says find the mass m of the hanging block in the figure which will prevent the smaller block from slipping over the triangular block all the surfaces are frictionless and strings and pulleys are light यह अपने को दिया हुआ है now सवाल लंबा चोड़ा कते ही नहीं है concept चल अच्छा है इसमें 2-3 अच्छे concept लगेंगे और मैंने इसके बहुत सारे उल्टे-पुल्टे solution net पे देखे हैं so I will give you the correct solution ठीक है तो ध्यान देना scenario यह है कि यह आपका block triangular block है ऐसे रखा है थीटा इसका angle है पर यह बना लेते हैं just to show कि यह frictionless surface है यहाँ पर आपने एक पुली लगाई पुली के उपर आपने लेटस से m1 मास हैंग किया है और यह ऐसे connected है ठीक है और यहाँ पर एक आपका इसको m2 मास कह रहते हैं और इसको m3 कह रहते हैं मैं जान बूच के यहाँ पर m3 जान बूच के यहाँ पर m1, m2, m3 terminologies की change कर रहा हूं so that आपका m1, m2, m or small m or capital m की वज़े से understanding में गड़ बढ़ना हो ठीक है तो यह m1 है यह m2 है यह m3 है सबसे पहले तो यह देखते हैं कि हमारी condition है हमारी जो let's say इसका acceleration a है और यह अगर block आगे move कर रहा है इस direction में पूरा यह system आगे जा रहा है तो इसके उपर एक pseudo force लगेगा तो इस m3 block के उपर अगर इसका fbd बनाए हम m3 block इसका fbd बनाए है तो इसके उपर एक नीचे एक काम करते हैं मैं आपको पूरा visualize भी करवा देता हूं ठीक है तो इसके उपर यह आपकी theta direction है तो यहाँ पे एक force लग रहा है that will be equal to mg sin theta जो इसको नीचे लेके जाएगा ठीक है इसके उपर पीछे की direction में एक ma force लगेगा m3a m3a all right अब now m3a का जो component है यह angle आपका theta है यह angle theta है इसका जो यह component आएगा that will be equal to m3a cos theta यह दोनों बराबर होने चाहिए जिससे कि यह इस frame में अगर यहाँ पर आगर आप बैठ जाएंगे अगर आप यहाँ बैठ के इसको देख रहे है सो यहाँ से आपको यह इसी जगे रखावा दिखेगा of course जब आप ground frame से देख रहे हैं सो यह दोनों आगे move कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर खड़े हो के आपको दिखेगा यह blog यहीं पर पहले भी यह था अब भी यहीं पर ठीक है सो इसकी condition यह हो जाएगी कि आपका m3a cos theta should be equal to m3g sin theta now g आपका नहीं m3 will get cancelled m3g so which implies आपका इसको अगर हम नीचे ले जाए so a will be equal to g tan theta यह आपकी equation बना गए यह आपकी pseudo force के constraint वाले motion से कि आपने जो constraint ने के दोनों साथ चलेंगे तो अपनी पहली equation आगई now इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें इन दोनों block को अगर देखेंगे इनका अगर हम combined fbd बनाएंगे so यहाँ पर आपकी tension t है यहाँ पर आपकी tension इन दोनों को आगे ax relation से ऐसे लेके जा रही है which implies आपकी जो next fbd बना रहे है वो m2 plus m3 का fbd बना रहे है एक system का because दोनों का ax solution सेम है तो हम इसका एक system मान के fbd बना सकते हैं m1 का जब हम fbd बनाएंगे so इस पर नीचे force लग रहा है आपका m1g और ऊपर आपके tension और यह पूरा block a acceleration से नीचे जा रहे है so इसकी equation हो जाएगी m1g minus t will be equal to m1a1 m1a अब tension की value होगर हम यहाँ पर रख दें तो अपने को m1 की value मिल जाएगी so यह आपकी equation बन जाएगी m1g minus यह आगया आपका m2 plus m3a will be equal to m1a now a को हम g tan theta यहाँ पर लिखके a को also eliminate कर सकते है so यह value आगया आपकी m1g minus m2 plus m3 multiplied by g tan theta will be equal to m1g tan theta now यहाँ पर g g g g तीनों में वो ओड़ जाएगा इसको अगर हम expand कर ले हाला कि हमें m1 की value निकालनी है now इसमें m1 वाली term सारी एक तरफ ले आते so which means यह बन जाएगा आपका m1g अपना cancel हो चुका है 1 minus tan theta इदर आके minus हो जाएगा इसको दले जाते है that will be equal to m2 plus m3 multiplied by tan theta ठीक है so इसको अगर हम solve करेंगे so आपकी m1 की जो value है वो आगई tan theta divided by 1 minus tan theta multiplied by m2 plus m3 यह आपकी final value हो गई now इसका जो अपने को answer दे रखा है वो मेरे खाले cot theta की term में तो उपर और नीचे अगर हम 10 theta से divide कर दें so आपका जो m1 है वो आ जाएगा m2 plus m3 divided by cot theta minus 1 आपने 10 theta से उपर नीचे divide कर दिया so this will be our final answer for this particular problem झाल ====